Hello friends, good morning, welcome back to my new blog. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो सुबह के करीब साढ़े आठ बजे का टाइम है और आज मैं नाश्ते में बना रही हूँ मैगी सबके लिए। और एक तो संडे है और फिर कुछ ना कुछ डिफरेंट, फिर एक तो लेट भी हो गया ब्रेकफास्ट के लिए कि अभी अगर सुबह ना हैवी नाश्ता कर लेंगे तो फिर लंच के लिए ना किसी को भूख नहीं लगेगी। तो इसीलिए आज मैं सिंपल सा कुछ हल्का फुल्का बना रही हूँ, क्योंकि मैगी वैगी खाने से ना फिर जल्दी भी भूख भी लग जाती है। तो इसीलिए थोड़ा सा मैंने सब्ज़ी उसमें ऐड कर दिया है, प्याज टमाटर सारी चीज़ें ऐड करके पानी डाल दिया, पानी अभी उबलने लगेगा, इसके बाद डाल देंगे मैगी और तो फिर नाश्ते में मैगी बन के रेडी हो जाएगी। अभी कुछ भी काम नहीं हुआ सुबह का, अभी जैसे कि संडे है तो थोड़ा सा लेजी लेजीपन तो होता ही है सबका।
तो चलिए सुबह का नाश्ता बन चुका है और नाश्ते में जैसे कि बताती कि मैगी बना रही हूँ तो मैगी बन गई है, बस थोड़ा सा और रह गया बनने के लिए। साथ ही साथ इधर मैंने रख दिया गरम करने के लिए हलवा, जैसे कि कल के ब्लॉग में आप लोगों ने देखा भी होगा। तो क्या है कि इसको मैंने रात को वो फ्रिज में डाल दिया था क्योंकि ख़राब ना हो, तो इसमें थोड़ा सा घी ज़्यादा लगा था बनाने में, तो घी एकदम ना जम गया था। थोड़ा सा इसको मैंने रख दिया है ताकि जो इसका घी है मेल्ट हो जाए और खाने में भी अच्छा लगे। तो आज के ना ब्रेकफास्ट में मैगी हो गई, ये साथ में स्वीट डिश में हो गया गाजर का हलवा। तो चलिए ब्रेकफास्ट बन के रेडी हो चुका है और आप लोग वीडियो में बने रहिए, मिलते हैं थोड़ी देर के बाद।
तो नाश्ता करने के बाद मैं आ गई हूँ बेडरूम में। यहाँ बहुत सारे ना कपड़े पड़े हुए हैं, जैसे कल मैंने कुछ कपड़े धुले थे, कुछ परसों के, तो दो तीन दिन के कपड़े ना मैं ला के टोकरी में फ़ोल्ड करके रख देती थी और अलमारी में मैंने नहीं लगाया था। तो आज फ़िलहाल मैं ना ये वाला काम पूरा कंप्लीट कर देती हूँ। और कल जैसे कि आप लोगों ने मेरा ब्लॉग देखा था तो कुछ मैं ढूंढ रही तो सारा सामान अलमारियों का बाहर ही निकल गया था, तो बस इस सबको मुझे रखना है अलमारी में। तो अभी जो आप लोग साड़ी देख रहे हैं जिसको मैं फ़ोल्ड कर रही हूँ ना, इसको अभी मैंने मंगाया है फ़्लिपकार्ट से फाइव हंड्रेड में। बहुत अच्छी साड़ी है, मतलब हल्की साड़ी है, जैसे कि हम डेली वेयर करते हैं या जिनको सिर ढकना पड़ता है, जैसे हम लोगों के इधर गांव जाते हैं तो हम लोगों के यहाँ सिर ढकना पड़ता है और डेली साड़ी पहननी पड़ती है, तो उसके अनुसार ना साड़ी बहुत अच्छी है, पतली है एकदम सी और हल्की है ख़ासकर कि आप कभी भी, और ऐसा नहीं है कि उसका कलर प्यारा नहीं, कलर बहुत अच्छा है, आप कभी भी कहीं भी पहन के जा सकते हो उसको। तो इसके बाद जो सारा सामान पड़ा हुआ था बेड में, मैंने सारा लगा दिया अलमारी में फटाफट से। और इसके बाद ना अभी बहुत सारा काम है। आज मैंने ये पूरा रूम काफ़ी दिन से ना फैला पड़ा हुआ था, तो मैं सोची हूँ कि इसका ना अच्छे से क्लीन कर दूँगी और इसका जो बेडशीट है वो मैं कल चेंज कर दूँगी। तो आज तो फ़िलहाल नहीं हो पाएगा, कल चेंज कर दूँगी और फिर कल ही मैं देखती हूँ अगर धुलाई कर दूँगी तो कर दूँगी। कुछ कपड़े इसमें ऐसे हैं कि जैसे कपड़े हम एक बार पहन लेते हैं, कहीं जाते आते हैं और बरसात का टाइम है ना, तो फिर वो कपड़े दोबारा मतलब पहनने के लायक नहीं रह जाते, तो उनको धुलना ही पड़ता है। इसके बाद मैं बहुत दिन से सोच रही थी कि ये बेड में जो अंदर कबर्ड में सामान रखने की जगह है, इसमें तो इसको मैं सोच रही थी कि मैं इसका सामान सारा निकाल के चेक करूँगी इसमें है क्या क्या, क्योंकि जब से हम लोग इस घर में आए हैं और सारा सामान इसमें मैंने रख दिया तो कभी मैंने पूरा सामान नहीं निकाला और देखा भी नहीं। तो फाइनली आज इसका मैंने टाइम भी निकाल लिया है कि इसको टाइम निकाल के और इसकी साफ़ सफाई मैं कर ही देती हूँ। तो सारा सामान मैंने यहाँ पास निकाल लिया है, कबड़ को अच्छे से मैंने पोंछ दिया। तब इसके बाद फिर मैं आ गई हूँ kitchen में पूरा सामान निकाल के, क्योंकि अभी पूरा घर ना फैला ही हुआ है और मलाई भी इकट्ठा हो गई थी दो तीन दिन से। इसको मैं सोच रही थी कि मक्खन बनाऊँगी, पर डेली का डेली मतलब रह जा रहा था कि कल करेंगे कल करेंगे। फाइनली इसको आज मैंने जल्द फटाफट से ना मक्खन निकाली और अभी बर्तन भी पड़े हुए हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ब्रेकफास्ट से। तो जो कपड़े मैं बेडरूम में निकाल के रख के आई हूँ ना, उनको मैं कल समेटूँगी, आज सॉरी आज शाम तक मैं समेट के रख दूँगी। फ़िलहाल अभी तो नहीं समेट सकती क्योंकि घर का ना पूरा काम बाकी है और फिर ना दोपहर का काम फिर बहुत लेट हो जाता है, तो फिर लंच के लिए लेट हो जाएँगे। कोशिश करूँगी कि ना मैं कपड़े वो शाम को मैं सारे ठीक कर दूँ। यहाँ पर जैसे देख सकते हैं कि मक्खन बहुत अच्छे से निकल गया है।
तो चलिए अभी इधर मैंने रख दिया है घी घी पकने के लिए और ये साथ ही साथ हम इधर रखे हुए हैं बर्तन बहुत सारे हो गए हैं धुलने के लिए और अभी लगाना है झाड़ू। और बाकी का जो बेडरूम का मैं काम लेके बैठी थी तो थोड़ा सा अभी रह गया है। कपड़े जैसे मैंने मैंने बेड से निकाले थे तो रह गए हैं ठीक करके रखने के लिए। कुछ मैंने फोल्ड करके जो पॉलीथीन में पैक करना था तो उनको मैं वो काम करके आई हूँ। बाकी का काम मैं बाद में करूँगी। अभी मैं जो चलती हूँ झाड़ू पोछा वाला ये पूरा kitchen का काम कंप्लीट करती हूँ, नहीं तो फिर खाना बनाने के लिए ना बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा। रह गया कपड़े वाला जो मैंने बिस्तर में बेडरूम में पड़े हुए हैं वो मैं बाद में करूँगी, नहाने के मतलब लंच वंच के बाद वो शाम टाइम काम में निपटाऊँगी। तो चलिए इसको पकने के लिए रख दिए, इसको स्लो कर देते हैं तो ये पकता रहेगा और फटाफट से लगाते हैं पोछा झाड़ू और ये बर्तन, ये सारे काम निपटाते हैं। इसके बाद फिर देखते हैं कि क्या करना।
और kitchen का काम निपटाने के बाद मैं अब आ गई हूँ ना हॉल में। हॉल का मुझे ना थोड़ा सा लुक चेंज करना है। आ, कल जैसे कि मैं बेडशीट चेंज कर दिया था, फिर आज दिमाग में चल रहा था कि इसका ना लुक चेंज कर देती हूँ, जैसे कि पहले था ना वैसा ही मैं कर दूँगी। बस थोड़ा सा मैंने सोफ़ा हटाया और क्लीनिंग का काम पहले साफ़ कर देती हूँ ना अच्छे से, और फिर सोफ़ा उसी जगह में रख दूँगी जैसे कि पहले रखा रहता था। अभी कुछ दिन पहले मैंने हटा के और मतलब अलग-अलग दोनों सोफ़ों को रख दिया था, जहाँ पहले चारपाई रखी रहती थी तो वहाँ चारपाई की जगह मैंने रख दिया थी सोफ़े को। तो फ़िलहाल अभी मैंने जैसे पहले था ना वैसा ही कर दिया है। और थोड़ा-थोड़ा बीच-बीच में ना चेंज करते रहना चाहिए, तो घर का जो लुक है ना वो भी अच्छा लगने लगता है और अपने घर की ना साफ़ सफाई भी हो जाएगी। तो एक ही जैसे ना फिर अच्छा नहीं लगता, ज़्यादा कुछ तो इसमें मैं चेंज कर नहीं सकती हूँ, हल्का फुल्का ही चेंज कर सकती हूँ। तो वही मैं जो मतलब जितना हो सकता है मेरे से उतना मैं कर देती हूँ, ज़्यादा नहीं कर सकती कि अब मैं इस रूम में आ, क्योंकि ऐसा घर ही बना है कि ज़्यादा इधर उधर सामान में नहीं, बस एक ही सोफ़ा चेंज कर सकती हूँ। बीच में बीचों बीच सोफ़ा मैं रख नहीं सकती क्योंकि एकदम घर के ना गेट के सामने आ जाता तो वो भी अच्छा नहीं लगता। तो मैंने साइड में कर दिया है और दोनों में डाल देती हूँ बेडशीट और बस अच्छा लगा मेरे को, लुक अच्छा लगा ना। हॉल की जो पूरी जगह थी ना वो खाली हो गई, क्योंकि चारपाई हम हम यहाँ रखते नहीं हैं। चारपाई को निकाल के हमने रख दिया स्टोर रूम में, जब कभी आवश्यकता पड़ेगी तो मतलब स्टोर रूम से चारपाई निकाल ली जाएगी। अभी फ़िलहाल ऐसे कोई आवश्यकता थी नहीं तो मैंने रख दिया है। और एक गद्दा मैं नीचे डाल देती हूँ, जहाँ चारपाई थी तो वहाँ मैं एक गद्दे डाल दूँगी। तो जैसे बैठना है, खाना पीना खाते हैं बैठ के, तो कुछ भी, तो एक ही गद्दा एक डला रहेगा, तो गद्दा डाल दो या कार कारपेट डाल दो जो मेरे पास है, कुछ ना कुछ तो बैठने के लिए चाहिए नीचे भी। और बस मैंने यहाँ पर झाड़ू लगा दिया और जो दो ठो मुढ़ा थे तो इनको भी मैंने रख दिया, टेबल रख दूँगी सोफ़े के पास ना, तो बहुत अच्छा लुक आ गया। आप लोग ना प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि कैसा।
HELLO FRIENDS, good evening. तो अभी शाम का वक्त हो चुका है, करीब पाँच बजे के आसपास का, और आज मैंने बनाया है और garlic bread. तो ये सिक गई हैं, इसी के अंदर मैंने चीज़ ऐड किया है। तो इसका आप लोगों को ना मेरे चैनल में मिनी ब्लॉग में मिल जाएगा देखने के लिए कि मैंने इसको ना garlic bread कैसे बनाया है, क्योंकि एक ही साथ मिनी ब्लॉग शूट करना और ब्लॉग नहीं हो पा रहा था, तो मैंने इसलिए यहाँ पास मैंने शूट कर लिया है। आप लोग मेरे मिनी ब्लॉग में देख सकते हैं। कुछ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर सकती हूँ। जैसे कि एक ब्रेड मैंने लिया है, इसको एक साइड मैंने सेंक लिया है और इधर मैंने तैयार करके रखा है गार्लिक और साथ में बटर हो गया और चिली फ्लेक्स हो गया, धनिया की पत्ती, सबको मैंने अच्छे से फेंट लिया है, मिक्स कर लिया है। बस इसको ना जो ब्रेड है इसमें अच्छे से पूरे में लगा देना है। ये दोनों ब्रेड में मैंने गार्लिक अच्छे से लगा दिया है और इसमें एक ब्रेड में एक स्लाइस रखना है चीज़ का और साथ में इसको ढक देती हूँ। और इसके ऊपर जो ये गार्लिक बटर मिक्स है इसके ऊपर भी लगाना है अभी हमें। मैंने तो इसमें मैंने लगा दिया है और एक पूरा ब्रेड, और मैंने पैन पहले से ही गरम करके रखा था। तो यहाँ पास मैंने पैन पहले ही गरम कर लिया था और बस पैन में ना इसको जिधर garlic bread लगी बटर लगा हुआ है सॉरी, तो उधर ऐसे रख देना है और इसके ऊपर भी गार्लिक बटर लगा देना है। तो इस साइड भी मैंने लगा दिया है और इसको ना मैं कवर कर दूंगी ताकि जो चीज़ है ना अंदर से जल्दी मेल्ट हो जाए। बस इसको मैंने बंद कर दिया है, गैस को मैंने स्लो ही रखा है ताकि जले ना, और बीच बीच में ना चेक करते रहना है।
फ्रेंड्स गुड इवनिंग। तो अभी शाम का वक्त हो चुका है, करीब साढ़े सात बजे के आसपास का टाइम होगा और मैं आ गई हूँ kitchen में। तो सबसे पहले रखूँगी दूध पकने के लिए आ गया है, काफ़ी टाइम पहले आ गया था तो अभी रखा हुआ है फ़िलहाल। और साथ ही साथ ये बर्तन रखे हुए हैं तो इनको लगाऊँगी मैं जाली में, तो इनको लगाना है जाली में। और बाकी के kitchen आज मैंने एक वीडियो शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ, मिल ही गई होगी garlic bread का, तो उसके थोड़े बहुत बर्तन हैं तो उसको भी अभी मुझे फ़िलहाल साफ़ करना है। और खाने में देखते हैं कि अभी क्या बनाना है, कुछ सोच रही हूँ। तब तक ये बर्तन वर्तन लगाती हूँ, तब तक मैं सोचना भी हो जाएगा कि क्या बनाना है। तो चलिए बने रहिए ब्लॉग में आप लोग, तब तक मैं थोड़ा kitchen ना मैं क्लीन कर लेती हूँ, ये बर्तन जमा देती हूँ और थोड़े बहुत बर्तन इधर पड़े हुए हैं तो इनको भी साफ़ कर लेती हूँ और फिर मिलती हूँ आप लोगों से। खाना करीब करीब मैं बना ही लूँगी, फिर इसके बाद मिलते हैं आप लोगों से।
इसके बाद फिर हम सबका खाना पीना हो चुका है और खाने में मैंने आज बनाया था खिचड़ी, ज़्यादा कुछ मैंने बनाया नहीं था। आ, क्योंकि बच्चों ने शाम को जैसे कि garlic bread खाई और इसके बाद फिर दूध हो गया, कॉफ़ी अभी बच्चों ने पिया, तो खाना थोड़ा सा हैवी हो गया था और ब्रेड सब चीज़ें ना वैसे भी जल्दी नहीं मतलब डाइजेस्ट होती हैं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पास खिचड़ी बनाई। खिचड़ी क्योंकि हल्की भी रहती है खाने में और पेट के लिए तो एकदम सही ही है, तो इसीलिए मैंने खिचड़ी बना दिया था। तो सबका खाना पीना हो गया है, फटाफट सारा बर्तन मैंने उठा के रख दिया सिंक में और थोड़ी सी ना खिचड़ी बच गई है, उसको भी मुझे निकाल के दूसरे बर्तन में रखना है। पहले तो था कि दिमाग में नहीं ऐसे कुकर रख देती हूँ, फिर मैंने नहीं करना तो अपने को ही है, जो अभी धुलें चाहे सुबह धुले, तो फिर मैं नहीं निकाल के मैं रख देती हूँ। थोड़ी सी खिचड़ी है और फालतू को बड़ा सा बर्तन गंदा पड़ा रहेगा, तो इसलिए मैंने दूसरे बर्तन में निकाल के और रख दिया है। बस फटाफट से ना बर्तन साफ़ कर लेती हूँ, उससे पहले सारा kitchen थोड़ा सा साफ़ कर लेती हूँ। ज़्यादा गंदा तो आज मेरा kitchen हुआ नहीं था क्योंकि खिचड़ी बनी है तो सिर्फ गैस स्टोव स्टोव पे भी मतलब थोड़ा सा गंदा हो गया था क्योंकि खिचड़ी बनती है तो थोड़ा सा पानी वानी छिट्टे उट्टे पड़ जाते हैं। बाकी का ना पूरा प्लेटफार्म क्लीन ही था, ज़्यादा गंदा नहीं था। बस थोड़ा सा मैंने जो डिश वॉशर से हल्का सा मैंने गैस में मार दिया। इसके बाद सूखे कपड़े से ना इसको अच्छे से क्लीन कर दूँगी ताकि सुबह के लिए ना आसानी रहे। अगर रात में ना सारी तैयारी कर लो, सब्जी भाजी क्या बनाना है, क्या बच्चों को सुबह देनी है, तो फिर वो ना अपने सुबह के लिए आसानी रहती है। रात में पूरा काम कंप्लीट करके लेटो तो वो सही रहता है। अगर हम अभी रात में बर्तन छोड़ देंगे तो सुबह तो करना खुद को ही है और फिर सुबह बहुत जल्दी जल्दी रहती है बच्चों के स्कूल के लिए, तो रात में जितना काम ख़त्म करके लेटे ना उतना ही अच्छा सुबह के लिए होता है। तो चलिए मेरी kitchen क्लीन हो चुकी है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। बस रह गए हैं बर्तन थोड़े से, तो फटाफट से दस मिनट में ना उनको मैं धो लूँगी। या टाइम बताऊँ तो करीब साढ़े दस बजे के आसपास का टाइम हो गया था। लेट आज मेरा हम सबका डिनर लेट हुआ है। नौ बजे तो मैं खिचड़ी बनने के लिए रखी हूँ और इसके बाद फिर सबका डिनर हुआ तो बहुत लेट हो गया था। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पास ख़त्म भी करूँगी। आप लोगों को कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब।